बरही मिस्त्री सर नहीं किसी का आटा पीस रहे हैं नहीं बोरिंग का पानी दे रहे हैं नहीं कोई मरने पर रंथी बना रहे हैं।
हम्म।
आ ये लोग बहुत जास्ती कर रहे हैं तीन चार घर हो के हम लोग पूरा सौ पचास घर के तबाह करके
ये बताइए समोसा के लिए तो पैसा देते हैं बच्चे लोग?
सही है देते हैं।
तो पैसा देते हैं इसके बावजूद भी वो क्यों नहीं दे रहे हैं?
नहीं चमार जाति के नहीं देंगे।
तो मतलब चमार जाति के हैं इसलिए नहीं दे रहे हैं।
हम्म।
अब ये आदमी बिल्कुल एकदम छुआछूत भेदभाव पर इतना उतालू हो गया है, इतना उतर गया है कि खास करके दलितों को आटा पीसना बंद कर दिया।
हम्म। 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 दलित में किस जाति के?
दलित में खास करके चमार जाति का, दलित में आटा पीसना बंद कर दिया है।
हम्म। आटा पीसना बंद कर दिया है। हम्म।
उसके बाद जलेबी और सिंघाड़ा की दुकान है समोसे का, जिस पे कोई अगर दलित का बच्चा जाए तो उसको समोसा सिंघाड़ा देने से इनकार करा, मेरे दुकान पर तुम मत आना, तुम आते हो तो बाकी लोग नहीं आते हैं।
हम्म। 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 दोस्तों यूं तो कहने के लिए आज़ादी के अठहत्तर साल हो गए हैं, लेकिन आज़ादी के अठहत्तर साल बाद भी जाति के नाम पर दलित जाति के लोगों को कितना शोषण का सामना करना पड़ता है। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको Jantantra Khabar दिखाने की पूरी कोशिश करेगा। बाकी पूरी बात आपको दोस्तों बताऊं उससे पहले नए दर्शकों का अपना परिचय दे देता हूं। नमस्कार, मैं नरेंद्र बसंत हूं और आप Jantantra Khabar देख रहे हैं। आपको बता दूं दोस्तों कि अभी हमारी मौजूदगी बिहार के पटना जिला के बिहटा थाना क्षेत्र के अंतर्गत महुआर गांव में है और कुछ लोग मड़ई में, देखिए झोपड़ी नुमा ये मड़ई है और इसमें महिला लोग हैं और पुरुष लोग हैं। इनके साथ जाति के नाम पर जिस तरीके से शोषण पिछले कई दिनों से हो रहा है, अगर उस शोषण को बताऊंगा तो आपको पैरों तले जमीन खसक जाएगी और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आज़ादी के अठहत्तर साल बाद दलितों के साथ जाति के नाम पर इस तरीके से भेदभाव भी हो सकता है। तो थोड़ा सा कुलदीप जी आप आगे आइए और हम चाहेंगे कि आप दिखाएंगे। आ, क्या नाम हुआ आपका?
मालती देवी।
मालती देवी जी यहीं की रहने वाली हैं।
जी।
क्या आप लोग के साथ घटना घटी हुई है ये बताइए आप लोग।
ये बरही मिस्त्री सर नहीं किसी का आटा पीस रहे हैं नहीं बोरिंग का पानी दे रहे हैं नहीं कोई मरने पर रंथी बना रहे हैं।
हम्म।
आ ये लोग बहुत जास्ती कर रहे हैं तीन चार घर हो के हम लोग पूरा सौ पचास घर के तबाह करके छोड़ चुके हैं।
अच्छा, तो ये आप लोग कौन से जात से हैं?
हम रविदास से हैं।
रविदास यानी चमार जाति से हैं।
जी।
और कौन आप लोग का आटा नहीं पीस रहा है, रंथी नहीं बना रहा है, पानी नहीं दे रहा है?
बरही मिस्त्री ऐसे कर रहे हैं सर। और बोल रहे हैं कि धान सूख रहा है तो सूखने दो हम नहीं देंगे पानी चमार जाति को हम नहीं आटा पीसेंगे नहीं रंथी बनाएँगे आ नहीं हम ए, खेती गृहस्थी में हम पानी देंगे।
हम्म। मतलब क्या दिक्कत है उनको चमार जाति के लोगों से, क्या दिक्कत है?
चमार जाति से वो लोग के बहुत भेदभाव है बोल रहे हैं कि हम बिहार सरकार की ज़मीन है तो हम रहेंगे यहाँ पर सौ बीघा है तो हम सब मिल के बाभन ब्राह्मण जोड़े मिल के रह सकते हैं आ बाकी चमार को यहाँ नहीं रहने देंगे।
हम्म। इसलिए चमार ना रहे, इसलिए उनको ना आटा पीसेंगे, ना पानी देंगे और ना ही रंथी बनाएंगे मरने के बाद जो बनता है।
नहीं ये सब नहीं करेंगे वो लोग।
तो आपको लग रहा है कि ये सब जाति के वजह से हो रहा है?
हाँ सब जाति की वजह से हो रहा है। ये लोग बोल रहे हैं कि अछूत मान रहे हैं सर।
तो आपको अछूत मान रहा है बड़े ही लोग यहाँ पे। हम्म।
और बहुत अपना अपने आप का दबंग है यहाँ का।
हम्म।
इसलिए ऐसे बोल रहे हैं।
हम्म। नहीं तो जैसे आ- आटा पिसाती हैं आप लोग तो पैसा तो देती होंगी, जैसे सभी लोग देते हैं।
पैसा देते हैं सर,
अब पानी अगर बोरिंग हो गया उसका भी आप लोग पैसा देती होंगी, तो इसके बावजूद भी पैसा देने के बावजूद भी मतलब कोई काम नहीं कर पा रहे हैं।
वह भेदभाव से इसे कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि हम नहीं कर पाएँगे।
हम्म।
आज जब हम लोग के नहीं करते हैं तो गाली गलौज भी करते हैं, गाली गलौज भी करते हैं करते हैं कि हम लोग दबंग हैं, हम लोग हम लोग के साथ में पूरा कास्ट है।
आप लोग चुप रहिए। हम्म। हम्म।
आज चमार जाति है, सब अलग जा अलग है, ये सब गाँव छोड़ के जा सकता है, लेकिन सारा हम हमारा ऊपर है सब, हम जो कहेंगे ऐसे होगा।
हम्म। हम्म। क्या नाम है आपका?
मालती देवी।
देखिए मालती देवी हैं और आप इनके शुरुआती बयानों से समझ चुके होंगे कि किस तरीके से ये जितने सारे सौ के लगभग घर की आबादी होगी, इन, अ, सौ घर होगा इनके गांव में चमार जाति के लोगों का। और जो बड़े जाति के लोग हैं इनका आटा पीसने से मना कर रहे हैं। जो मरने के बाद अंतिम में अंत्येष्टि संस्कार जिसको कहा जाता है वो होता है, जिसमें जो लाश होती है उसको बैठाया जाता है, उसको क्या बोला जाता है? रंथी बोला जाता है। वो रंथी भी जो है नहीं बना रहे बड़े समाज के लोग। ये है जातिवाद की असली सच्चाई और ये सब कुछ इनके जाति की वजह से हो रहा है। क्या नाम है आपका?
पुष्पा देवी।
पुष्पा?
पुष्पा देवी।
पुष्पा देवी जी, ये जो बात कह रही हैं सही है?
सही।
क्या हो रहा है आप लोगों के साथ, क्या व्यवहार हो रहा है?
हमनी के साथ में आटा नइखे पिसात।
हम्म।
खेत में धान में पटवन नइखे होत।
हम्म।
फिन जब सिंघाड़ा के दुकान बा त लड़का लोग जाला त वहाँ सिंघाड़ा नइखे देत कि ना चमार के लइका के हमनी के सिंघाड़ा ना देम
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन फिर आवेलन सन।
मतलब ऐसे नहीं, जो समोसा है उसी को सिंगड़ा कहते हैं ना। तो ये बताइए, समोसा के लिए तो पैसा देते हैं बच्चे लोग?
सही।
तो पैसा देते हैं, इसके बावजूद भी वो क्यों नहीं दे रहे हैं?
देते नहीं चमार जाति के नहीं देंगे।
तो मतलब चमार जाति के हैं इसलिए नहीं दे रहे हैं।
हम्म।
तो क्यों, क्या है चमार जाति में?
अब वह न बता सकत है कि काहे चमार
मतलब आपको लग रहा है कि इसे छोट समझ रहे हैं, अछूत एकदम कि मतलब हाँ।
छुआ जाई आउ का हमनी से।
हम्म। ये सरकार तो कह रही है कि जातिवाद अब खत्म हो गया है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जातिवाद खत्म हो गया।
कहाँ खत्म भइल बा? खत्म कहाँ भइल?
हम्म।
खत्म रही त देहित ना।
हम्म।
जरूर देहित बाकी अब काहे नइखे देत तब तो का बता सकी।
तो रीजन आपको पता नहीं है। चलिए एक और व्यक्ति हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम वीरेंद्र भारती है।
ये महिला लोग जो बात बता रही हैं कि छुआछूत हो रहा है, आप लोगों का कई काम जो है जो बड़े समाज के लोग नहीं कर रहे हैं, क्या ये सच्चाई है?
ये बिल्कुल सोराहना सत्य है।
लेकिन कोई क्यों करे ऐसा?
इसलिए करेगा कि दलित कभी भी दो कदम अगर आगे आगे बढ़ाता है, अगर विकास की तरफ जाता है, तो उनको लगता है कि मेरा गुलामी कौन करेगा, मेरा काम काज कौन करेगा, ये काम तो ये करता था, अगर ये आगे बढ़ जाएगा तो मेरा काम कौन करेगा।
हम्म। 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 हम्म।
इस तरह से इन लोग को भय और डर है।
हम्म।
और इसलिए लोग जाति उत्पान और जाति शोषण ये लोग करने का प्रयास करते हैं।
क्या हो रहा है जाति शोषण? आप इसी गांव के रहने वाले हैं?
बिल्कुल, मैं इसी गांव का रहने वाला हूं और इस गांव का एक दलित होने के नाते मैं भीम आर्मी का जिला अध्यक्ष के अभी पद पे हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जहां भी इस तरह से जाति जातिवाद का भेदभाव होता है वहां भीम आर्मी सख्ती से पेश आता है और अपना ईमानदारी पूर्वक काम करता है, अपने लोगों को न्याय दिलाता है।
हम्म। हम्म।
ये तो खैर मेरी घर की बात है, मेरा हाँ, ये गांव की बात है।
यहाँ पर क्या हुआ है वो बताइए। हम्म।
तो इस गांव में एक बड़ी मिस्त्री जो है, लकड़ पकड़ के जो काम करते हैं बड़ी मिस्त्री, जो अन्य सामंतवादी के सपोर्ट में रहते हैं, हम मनुवादी को सपोर्ट में रह के उनके चढ़ाए बढ़ाए पर जैसे ये चौदह बीघा अकेले बिहार सरकार की ज़मीन पर कब्जा करके रखे हुए हैं, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
इसी ज़मीन पर इनका बोरिंग भी है, इसी ज़मीन पर आरा मशीन है दो दो गो, फर्नीचर का दुकान है, जिलेबी सिंघाड़ा का दुकान है और आटा पीसने का चक्की मिल है।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये आदमी बिल्कुल एकदम छुआछूता भेदभाव पर इतना उतालू हो गया है, इतना उतर गया है कि खास करके दलितों को आटा पीसना बंद कर दिया।
हम्म। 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 दलित में किस जाति का?
दलित में खास करके चमार जाति का।
हम्म।
दलित में आटा पीसना बंद कर दिया है।
आटा पीसना बंद कर दिया। हम्म।
उसके बाद जिलेबी और सिंघाड़ा की दुकान है समोसे का, जिस पे कोई अगर दलित का बच्चा जाए तो उसको समोसा सिंघाड़ा देने से इनकार करा, मेरे दुकान पर तुम मत आना, तुम आते हो तो बाकी लोग नहीं आते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उनको कहना है कि तुम अगर सवाल करता है कि भाई क्यों नहीं आए, दुकान है तुम्हारा तो पैसे से बेचते हो तो मैं भी पैसा दे रहा हूँ, हमको समोसे दो।
हम्म। हाँ।
तो बोलता है कि समोसे तुम्हें भी दूंगा, लेकिन तुम ए, कोई दूसरे कास्ट होते तो मैं तुम्हें देता, लेकिन तुम चमार जाति हो, तुम चमार जाति अगर मेरा दुकान पे आता है तो बाकी जात हमारे दुकान पे आने से इनकार करता है, इसलिए मैं तुम्हें नहीं दूंगा, ठीक है।
हम्म। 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 अच्छा।
उसके बाद आरा मशीन पर अगर कोई पलंग चौकी बनाने की आवश्यकता पड़े, चाहे कोई बूढ़ बुजुर्ग मर गया तो जिसको अंतिम यात्रा बताते हैं, जिसको रंथी बताया जाता है, जिस पे हरा बांस पे जो लेके जाता है लोग कंधे पर, उसको बनाने के लिए यहाँ परंपरा चलता है, बड़ी लोग बनाते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। बड़े लोग हम्म।
तो सभी कास्ट को बनाता है, बाभन ब्राह्मण राजपूत हो, चाहे महतो हो, चाहे तेली हो, किसी कोई भी कास्ट हो, उन सभी को बनाता है, लेकिन खास करके चमार को नहीं बनाता कि हम आपका रंथी नहीं बनाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा पॉइंट यहाँ आता है जो बोरिंग है इनका, जो लोग बा किसी किसी के खेत में रेहन बटैया लेके और बीघा दो बीघा धान रोपा हुआ है, उस धान में ही पानी देना बंद कर दिया है, धान सूख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम तो इस सरकार से मांग रखेंगे और बिहटा थाना प्रशासन से भी मांग रखेंगे कि जब भी अगर धान सूख जाता है, आपके पास जो एक किसान मजदूर अगर बेटे की तरह धान को पालन पोषण करता है और उसके सामने अगर धान सूख जाता है पानी के बगैर, क्योंकि किसी मजदूर और किसान के पास इतना अवेलेबल नहीं है जो अभी पचास हज़ार का बोरिंग करा ले, तो धान तो सूख ही जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
धान सूख जाएगा, अगर जब भी थाना के पास रिक्वेस्ट जाए किसान मजदूर तो उनका कंप्लेन दर्ज कर लें।
हम्म। हम्म।
ये चलते कि आपको एक किसान और मजदूर इस देश को चलाता है और किसान और मजदूरी देश का रीढ़ है।
हम्म। वीरेंद्र जी, इसकी ये जो आपका गांव है महुआर, पटना से कितनी दूरी होगी इसकी?
जी। पटना से लमसम तीस से पैंतीस किलोमीटर है सर।
तो दोस्तों आप सोच लीजिए, बिहार की राजधानी पटना से हम जो है तीस किलोमीटर की दूरी पर खड़े हैं और तीस किलोमीटर की दूरी पर जो गांव है महुआर गांव है पटना मुख्यालय से। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पटना से महज तीस किलोमीटर की दूरी पर इस तरीके से जाति के नाम पर जो है छुआछूत हो रहा है, इनके साथ जो है डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। लेकिन सच्चाई ये बताइए कि कोई एकाएक तो कुछ भी ऐसा होता नहीं है, कुछ भी होता है तो उसके पीछे रीजन होता है। क्या हुआ जिसकी वजह से बढ़ई समाज के लोग जो है आप लोगों के साथ इस तरीके से व्यवहार करने लगे? कुछ तो वजह होगा।
हाँ वजह है, बिना वजह के तो कुछ होता नहीं है।
हम्म, क्या है बताइए? नहीं।
इस इस महुआर गांव का रीजन है और वजह है।
हम्म हम्म
वजह होने का कारण है यहाँ टोटल बिहार सरकार के ज़मीन 110 बीघा है।
हम्म ठीक।
110 बीघा में दलितों को कब्जा तीन बीघा के लमसम है, जिसमें पूरा दलित समाज इस तीन बीघा में बसा हुआ है, जो हमारे बाप दादा बसे हुए थे, हमारे बाप दादा, हमारे दादा के दादा बसे हुए थे, जो पूर्वज मेरा बसा हुआ था।
हम्म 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 हाँ। हम्म
जब उसका जनसंख्या बढ़ा तो उन्नीस सौ पंचानवे में लाल पर्चा मिला था आठ डिसमिल दस डिसमिल का दलितों को, छप्पन आदमी के, जिसमें से ज़मीन को कब्जा इन लोगों ने बढ़ई मिस्त्री अकेले चौदह बीघा कर रखा है, बाकी अन्य जाति के लोग सब मिला जुला के सारी ज़मीन पर कब्जा करके रखा हुआ है।
हम्म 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 हम्म
तो इस भारत में क्या मेरा हिस्सेदारी नहीं है?
हम्म बिल्कुल है।
हिस्सेदारी है ना। अगर हम भी भारत का हैं, वो भी भारत के है, तो मैं भी भारत का हूँ।
हम्म हम्म
तो बिहार सरकार का आदमी अगर सरकार के आदमी वो भी है तो मैं भी सरकार के आदमी हूँ, पाकिस्तान के थोड़ी ना हूँ।
हम्म हम्म नहीं।
तो अगर वो भारत का है और बिहार सरकार के ज़मीन पर अगर दस बीघा पर कब्जा कर सकता है, तो मैं अगर दलित हूँ, मूल निवासी हूँ भारत का, तो क्या मेरा एक कट्ठा पर दायित्व तो नहीं बनता है?
हम्म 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 बिल्कुल बनता है।
बिल्कुल बनता है।
हम्म
लेकिन एक कट्ठा ही हमारे लोग जिसको रहने सहने का दिक्कत है, उन लोगों ने एक कट्ठा पर कब्जा जमाया है, एक आदमी एक कट्ठा पर कब्जा जमाया है, तो इनको पेट में दर्द हो रहा है कि जो दलित रोड पे बैठता था, रोड पे बैठ के खाना खाता था, वो आज अपना घर बना के उसमें खाना खाएगा।
हम्म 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 हम्म।